हलो दोस्तों आज हम सिखेंगे फोटोसॉप में बैग्राउंड चेंज करना बैग्राउंड चेंज करने के लिए फोटोसॉप में बहुत सारे तरीके हैं हम आज सिंपल तरीका सिखेंगे इसके लिए जो प्लेन बैग्राउंड फोटू में हो उसमें अपन कलरफुल बैग्र किलिक करें double किलिक करने के बाद यह open का window आ जायेगा और जिस photo का आप बैग्रॉणट चेंज करना चाहते हैं what photo आप open कर ले open पर किलिक करने के बाध photo open हो जाएगी ध्या को नेक्ष्ट अब इसकी те bike background सेलेक करने के लिए Magic one तूल का यूज करें Gothic One betploys shortcut W है इस तूल से इस पर किलिक करें बैक्राइंड सेलेक्ट हो जाएगा और नेउस्ट सेलेक्ट करने के लिए shift के साथ किलिक करें के लिए किपेड में shift select करें और मॉस किलिक करें यह और जो भी background बागी white का बचा सारा select हो जाएगा इसमें इसके बाद feather देंगे feather देने के लिए select में जाके feather select करें या फिर keyboard में control alt d press करें feather का option आजाएगा यहां हम दो का feather देके ok पे click करेंगे next आप background इसमें से एक background उपन करेंगे जो background हमें इसमें डालना है photo में colorful कोई भी एक background select कर ले और open पर click करें यह background open हो जाएगा फिर इसको copy करेंगे फिर इसके अंदर हम paste into करेंगे इसका shortcut है control shift v इस पर click करेंगे यह background अंदर fill हो जाएगा फिर background को control T और alt और shift प्रेस करके इसको छोटा करेंगे छोटा करके background अपने हिसाब से set कर लेंगे उसके बाद apply करने के लिए double click करेंगे और यह background changed okay and ready you